नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। हम बात करते हैं uttar pradesh के मुख्यमंत्री yogi adityanath की, जिन्होंने उन्होंने कल एक रैली को संबोधित, बिहार में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए उन्होंने स्पष्ट चेतावनी दी उन कट्टरपंथियों को, उनको स्पष्ट चेताया कि वो जो देश का सौहार्द न बिगाड़ें। और वो उन्होंने ये भी कहा कि देश जो है संविधान से चलेगा, किसी मुल्लों के फतवों से नहीं चलेगा। इतनी बड़ी चेतावनी दे डाली। देश, देश में जिस तरह से जो है ये सौहार्द और सामाजिक समरसता को बिगाड़ने की जो षड्यंत्र चल, चला आ रहा है, उसको देख करके उन्होंने चिंता जाहिर की और स्पष्ट शब्दों में जो है निर्देश दिया कि इस तरह से काम नहीं चलेगा, आपको संविधान का सम्मान करना पड़ेगा। हमारे साथ जुड़ रहे हैं ये राजनीतिक विश्लेषक और इन समा तमाम जो है जो संगठन से जुड़े हुए हैं। अच्छा, अच्छा। आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारी चर्चा में आए हैं आप, और इस तरह से आप किस तरह से लेते हैं जिस तरह के मुख्यमंत्री yogi adityanath जी ने आज सशक्त चेतावनी दे दी उन लोगों के लिए जो धर्म के नाम पर जो है गुमराह करते हैं लोगों को, और उन्होंने चेताया है कि ये संविधान देश संविधान से चलेगा, किसी कठमुल्ले के जो है फतवे से नहीं चलेगा। तो आप किस तरह से लेते हैं इसको?
yogi adityanath जी स्पष्ट अपने वक्तव्य के लिए जाने जाते हैं और वो बिना किसी लाग लपेट के सीधी सीधी बात करते हैं। और उन्होंने ये जो बोला है कि अब ये देश फतवों से नहीं, देश के संविधान से चलेगा, ये सीधी चेतावनी है उन लोगों के लिए जो जरा जरा सी बात पर फतवा जारी कर दिया करते थे। आपको याद होगा कि पहले कभी भी चुनाव हुआ करते थे तो जैसा Yogi जी ने कहा कि Congress हो, समाजवादी हो, ये लोग जाकर के मस्जिदों में नाक रगड़ा करते थे और ये मौलवियों से कहा करते थे भाई हमारे पक्ष में फतवा जारी कर दो कि लोग जो है हमें वोट दें। तो मस्जिदों से फतवे जारी हुआ करते थे कि इस पार्टी को वोट देनी है, इसको नहीं देनी है, और जीत और हार के निर्णय मस्जिदों से किया करते थे, लोग वहीं से चला करते थे। आज जमाना बदल गया है, आज लोग समझने लगे हैं कि हमारे हित की कौन सी पार्टी है, हमें किधर जाना है, हमारे हित में कौन है। तो आज ये लोग भी समझ गए, जिसके कारण आज फतवे जारी नहीं होते हैं। दूसरी तरफ Yogi जी ने इशारा किया उन कुप्रथाओं का, जिसमें उन्होंने कहा कि देखिए तीन तलाक जैसी कुप्रथा थी जो इन फतवों के कारण चल रही थी कि महिलाओं का शोषण हो रहा था, महिला शादी करके गई और उसके बाद उसको जो है दो बच्चे तीन बच्चे हो गए और या बुढ़ापे में, और उसको तीन तलाक कह के छोड़ दिया जाता था। ना उसके भरण पोषण की कोई चिंता करता था, ना उसके बच्चों को पालने की कोई चिंता करता था, और इस तरह से पूरा एक जो व्यवस्था थी समाज की वो बिगड़ रही थी। मोदी सरकार जब से आई उन्होंने वो तीन तलाक को खत्म किया, तो ये फतवों पर सीधा सीधा प्रहार था जिसका योगी जी ने जिक्र किया है। अब आप देखिए Congress का चरित्र क्या है। Congress का चरित्र आप देखिए, आपको शाहबानो का प्रकरण याद होगा कि शाहबानो एक महिला थी जिसको उसके पति ने तीन तलाक दे दिया, उसके बाद उसने कोर्ट में केस डाला, कितनी मेहनत के बाद वो सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि कभी किसी महिला को आप तलाक दे रहे हैं तो उसका भरण पोषण उसके पति को देना पड़ेगा, नहीं तो वो कहां जाएगी बुढ़ापे में। इस सुप्रीम कोर्ट के फैसले को उस समय Congress की केंद्र में सरकार थी, सदन में बाकायदा इसको बदला गया और सुप्रीम कोर्ट के फैसले को कैंसिल करके ये कह दिया गया कि भाई ये शरीयत में दखलंदाजी है, ये नहीं चलेगा, क्योंकि पूरे देश में प्रदर्शन हुए। ये तुष्टिकरण की नीति चलती रही, जिसके कारण वो फतवे जारी करने वाले और फतवों पर चलने वाला कानून इस देश में जारी रहा, जिसके कारण हमने देखा कि एक विशेष वर्ग को खास तौर पे महिलाओं के साथ बहुत ज़्यादा शोषण हुआ। तो योगी आदित्यनाथ जी ने पूरे विपक्ष को आईना दिखाते हुए यही बताया कि आप वही हैं, Congress वाले और ये जनता दल वाले और ये समाजवादी वाले वही लोग हैं जो मस्जिदों में जाके नाक रगड़ते थे, लेकिन आज हम हैं तो हमने बता दिया है कि हम ना किसी से डरते हैं, ना झुकते हैं, ना झुकाते हैं किसी को। और इस देश में कानून का शासन चलेगा, जो बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का बनाया हुआ कानून है, सभी को उस कानून का पालन करना है, उस कानून का आदर करना है। अब ये नहीं चलेगा कि आप मस्जिद से कोई फतवा जारी करें किसी के पक्ष और विपक्ष में वोट डालने के लिए, फतवा जारी करें किसी का सर कलम करने के लिए, फतवा जारी करें आप किसी को कुछ दंड देने के लिए। ये जो भी इसके पक्ष में भी खड़े होंगे उनके खिलाफ भी कानूनी कार्रवाई सख्त तौर पर की जाएगी। और आपको पता है जैसे कि अभी ये फ्रांस की घटना हुई, ये उसको देखते हुए uttar pradesh में एडीजे जो लॉ एंड ऑर्डर हैं उन्होंने सख्त आदेश दिए हैं योगी जी ने उनको कि आप अलर्ट पर रहिए और कहीं भी कोई ऐसी गतिविधि हो, कोई प्रदर्शन हो, कोई इस तरह की बदतमीजी करने की कोशिश करे, उसको सहन नहीं किया जाएगा, कानून का पालन किया जाएगा। आपको विरोध प्रदर्शन करना है, विरोध प्रकट करना है, उसको संवैधानिक तरीके से करिए, लेकिन कानून कोई अपने हाथ में लेगा और वो भी uttar pradesh में, ये सहन नहीं होगा। तो योगी जी के कारण आज लोगों के अंदर वो कानून का राज कायम हुआ है और एक विश्वास जमा है लोगों में कि योगी जी हैं तो हम सुरक्षित हैं।
तो सर, जिस तरह से देखा गया कि जो ये कुप्रथाएं थी, प्रत्येक धर्म में जो कुछ कट्टरपंथी होते हैं और वो कट्टरपंथी जो है अपना एक तो अज्ञानता समझ लीजिए और वो धर्म की पढ़ाई करते हैं, लेकिन कुछ लोग जो है पढ़े लिखे होते हैं और जिस तरह से जो है पिछली सरकारों ने इस तरह से काम किया कि जब शाहबानों को आपने जैसे उदाहरण दिया तो उस उसी तत्कालीन तत्, उसी समय जो है कानून को जो है इम्प्लीमेंट कर देना चाहिए था और लागू कर देना चाहिए था, लेकिन इतना उसके बाद जो है कितने सालों तक जो है ये सर्वाइव करते रहे होंगे जो यतीम हुई हैं, जिनका जो है भरण पोषण करने वाला नहीं है। तो इस तरह से जो है ना ये परंपरा लगातार बढ़ती चली गई। तो अब जब सरकार जो है इस तरफ कदम उठा रही है और मुस्लिम समाज में भी इसका स्वागत हो रहा है, जैसे तीन तलाक का है ये है, तो जब ये नई शुरुआत हो रही है तो ये विपक्षी पार्टियां क्यों इस तरह से जो है हो हल्ला करती हैं, क्यों नहीं साथ देने के, सरकार का साथ देने का, कानून बनाने का और कानून में जो सुधार है उसका साथ देने का क्या दिक्कत क्या है? तुष्टिकरण इतना हावी क्यों हो गया?
देखिए, ये असल में मूल बात ये है, जैसे मदरसों का ही लें अभी हम, मदरसों को भी अभी मोदी सरकार के शासन में, क्योंकि ये राज्य का भी मैटर है, तो आसाम से शुरुआत हुई, uttar pradesh ने उसको पहले ही कर दिया था कि मदरसों में जो सरकारी मदद से मदरसे चल रहे हैं वहाँ केवल अब ये नहीं चलेगा कि आप एक धर्म विशेष की जानकारी देंगे, पढ़ाई कराएंगे, कंप्यूटर, गणित, इंग्लिश इनके बारे में जानकारी नहीं देंगे और टेक्निकल जानकारी नहीं देंगे। होता यह है कि अगर आप बच्चे को आपने धर्म का ज्ञान कराया, अच्छी बात है, लेकिन आप टेक्निकल उसको नॉलेज नहीं दे रहे हैं तो बड़ा होकर के वो करेगा क्या? ये एक विषय रहता था। और वो केवल एक टीचर बन सकता है मदरसे में, बाकी समाज में वो नहीं जुड़ सकता। और लेकिन मोदी सरकार ने और Yogi सरकार ने ये कोशिश की कि अल्पसंख्यक समाज के भी जो लोग हैं वो मदरसा जाएं, अपने धर्म की शिक्षा लें, लेकिन टेक्निकल चीज़ें भी सीखें। और जिसके कारण शिक्षा में आमूलचूल परिवर्तन किया गया। तो ये तय हुआ कि मदरसों में भी ये शिक्षा, आधुनिक शिक्षा दी जाएगी, जिसका संपूर्ण समाज ने, आप देखिए कि जैसा आपने कहा वो मुस्लिम समाज ने भी स्वागत किया है। और उसका कारण हमें दिखता है कि uttar pradesh में हुनर के लिए जो हुनरमंद लोग हैं उनके लिए ये मुहैया कराई गई हैं सारी सुविधाएं सरकार की तरफ से। और कोरोना के काल में आप देखिए, हमने देखा है कि किस तरह से Yogi सरकार ने जो सुविधाएं दी, वो जो राशन बटा है, केंद्र से आने वाला राशन हुआ चाहे कोई हुआ, ऐसा नहीं कि वो धर्म के आधार पे बटा है, सभी को बराबर दिया गया। दवाइयां अगर दी गई तो वो सभी के लिए समान रूप से दी गई। तो Yogi जी जहां कानून व्यवस्था कायम करने में एक तरफ सख्त हैं, तो चाहे वो कोई भी हो, सबके लिए बराबर हैं। और अब ये लोग धीरे-धीरे समझ रहे हैं। पहले वाली जो सरकारें, जैसे आपका सवाल था पहले क्यों करते थे ऐसा कि वो मौलवी मुल्लाओं से ये फ़तवा जारी करवाना और इस तरह की बातें करते थे, वो केवल और केवल अपनी राजनीति चमकाने के लिए और एक वर्ग विशेष को वोटों के लिए केवल इस्तेमाल करते थे। उनकी नज़रों में वो वोट बैंक था, और वोट बैंक है तो वो समझ ना पाएँ, पढ़ ना पाएँ, अनपढ़ रहें, अज्ञानी रहें, वो बेरोजगार रहें, वो गरीब रहें, यही Congress की और समाजवादियों की मंशा रहती थी कि उनको तो केवल इलेक्शन के टाइम में वोट लेने के लिए इस्तेमाल करना है और इसलिए उनको अनपढ़ अज्ञानी रहने देते हैं, उनको कोई गरीबी से ऊपर ना जाने दें, ऐसा ध्यान रखें। उसके बाद में जब इलेक्शन आएगा कहेंगे देखो भाई हम तुम्हारे लिए काम करेंगे, तुम हमें वोट दो। और वोट के लिए मुल्ला मौलवियों का वो उपयोग किया करते थे। लोग अनपढ़ थे, सोचते थे हमारे धर्मगुरु जो कह रहे हैं, जो फतवे में लिखा है, भाई चलो यही हमारी पार्टी हितकर है। तो हमेशा भाजपा को इस वर्ग से दूर रखा गया और उनको डराया गया ये कह कहकर कि अगर भाजपा आ गई तो देखो तुम्हारा तो अनिष्ट हो जाएगा, तुम्हें तो ये उठा के समुद्र में फेंक देंगे, ये आरएसएस वाले तो बहुत ही खराब हैं, ये तो हिंदू राष्ट्र बना देंगे। लेकिन आप देखिए सन 2014 से अभी तक मोदी सरकार केंद्र में है और Yogi जी को भी छह साल से ऊपर अब uttar pradesh में हो गया। क्या किसी मुस्लिम पर अत्याचार हो रहा है? ये तो सोचना उन्हीं को है। बल्कि आप देखेंगे कि सभी का साथ और सभी का विकास, इस मूल मंत्र को लेकर मोदी और Yogi सरकार चल रही है। हाँ, Yogi जी की एक स्पष्ट जो भाषा है वो जिन्हों को उन्होंने रिपीट भी कर दिया है कि कोई भी कानून से ऊपर नहीं है, कानून को हाथ में लेके कोई चलेगा तो चाहे वो किसी भी वर्ग से हो, किसी भी धर्म से हो, कम से कम Yogi सरकार में उसके लिए कोई बख्शीश नहीं है। और ये स्पष्ट संदेश उन्होंने बिहार की धरती में भी दिया कि यदि बिहारवासी भी इस तरह की सरकार चाहते हैं कि कानून का राज कायम हो तो जो अलायंस है भाजपा का, इसको वोट दें। इनका जो भाषण का मतलब था वो यही Yogi जी का मेरे समझ में आया।
तो जिस तरह से ये ये जो अभाव हो रहा है, ये आधुनिक शिक्षा का अभाव होने के कारण ये कुछ मजहबी लोग जो है इतना अंधभक्त हो जाते हैं और अपनी दुकान चलाने के लिए जो ये कट्टरपंथी होते हैं वो केवल अपने दुकान चलाने के लिए जो है इस तरह की बातें करते हैं ताकि समाज में जो है उनका एक वर्चस्व बना रहे। लेकिन इनके जो है इनके ये परिवार के इनके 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 यहाँ नहीं होता है, ये दूसरों को शिक्षा देते हैं कि अल्लाह के नाम से जो है बच्चे पैदा हो जाएँ ये तमाम, लेकिन इनके अपने बच्चे दो या तीन ही, वो दो ही होते हैं, एक या दो होते हैं, वो विदेशों में जो है पाश्चात्य संस्कृति के हिसाब से डल घुल मिल करके वहाँ पाश्चात्य शिक्षा और टेक्नोलॉजी की शिक्षाएँ ले रहे होते हैं। लेकिन यहाँ वो उनको बरगलाने के लिए, क्योंकि उनके जो है बड़े बड़े दुकानें चलती हैं और वो मस्जिदों में कलेक्शन आता है अच्छा खासा, और वो आराम से बैठ करके यहाँ पे खाते पीते हैं और दूसरों को बरगला देते हैं। तो हमारे जो सरकार है, वर्तमान सरकार है, वो इस तरह से जो है आधुनिक दृष्टिकोण को लेकर के सबको शिक्षा दे रही है, सबका उसका पालन करना चाहिए और संविधान को लेकर के संविधान के अनुसार जो है देश को चलाने की बात कर रहे हैं। आपने बहुत सरल शब्दों में हमारे दर्शकों को बताया, बहुत बहुत धन्यवाद त्यागी जी आपका।